हेलो एवरीवन, मैं पीके गौतम स्वागत करता हूं आप सभी का Technical Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आप लोग का फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम हो गया है और मैं ऐसा आशा करता हूं कि आप लोग का एग्जाम बहुत अच्छा गया होगा। ठीक है, तो अब अगर बात करें कि सर फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम हो गया तो आगे क्या, तो अब आगे आपके पास है 5th semester, या फिर आपसे ये बोल दिया जाए कि आपका जो डिप्लोमा का पढ़ाई है उस डिप्लोमा के पढ़ाई के लास्ट ईयर में आप आ चुके हो, यही साल जो आपका है वो कुछ कर गुजरने का समय है। ठीक है, तो अब आपका जो लास्ट साल है ना उसमें आपको कुछ बेहतरीन करना है। अभी तक आपने जो किया नहीं किया वेल एंड गुड, सब कुछ सही है, बट जो बोला जाता है ना कि अगर हथौड़ा का आखिरी प्रहार अगर बहुत अच्छा हो तो आप जिस शेप में अपने मटेरियल को देना चाहते हो उस मटेरियल में दे सकते हो। तो अगर आप अपने आखिरी साल को सुधार लिए तो आने वाला आपका जो पूरा लाइफ है वो सुधर जाएगा। तो अब हम लोग यहाँ पे यही स्टार्ट करने वाले हैं कि सर हम लोग यहाँ पे 5th semester civil engineering का जो बैच है, बैच का तो अनाउंसमेंट कर ही रहे हैं, ये सेमेस्टर का बैच रहेगा वेल एंड गुड। इसके साथ साथ हम लोग यहाँ पे जेई का भी आपको प्रिपरेशन करवाते चलेंगे सेमेस्टर के साथ साथ, सेमेस्टर के साथ साथ। ठीक है, तो अगर हम बात करें 5th semester में तो आपको पता है कि सर 5th semester में हम लोग को 5 पेपर पढ़ना होता है। अब उस 5 पेपर में हम लोग को कौन-कौन सा पेपर पढ़ना है, तो सबसे पहला जो आपके पास पेपर है वो है स्टील स्ट्रक्चर और आरसीसी का डिजाइन। तो यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहला paper design of steel and RCC structure, जो कि मैं पढ़ाऊंगा। ठीक है, दूसरा जो आपके पास पेपर आता है वो आ जाता है एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग, जो आपको पढ़ाएंगे अरविंद सर। तीसरा जो आपके पास पेपर आता है वो आ जाता है वाटर रिसोर्स इंजीनियरिंग, जो आपको पढ़ाएंगे रोशन सर। चौथा जो पेपर आपके पास आ जाता है इलेक्टिव पेपर, इलेक्टिव पेपर में आपके पास 3 ऑप्शंस है और तीनों चीज को कौन पढ़ाएंगे, वो पढ़ाएंगे अभिषेक सर। और जो पांचवा इलेक्टिव पेपर है उसमें आपके पास मोर देन 10 पेपर होते हैं। ठीक है, तो अलग-अलग कॉलेजेस में अलग-अलग पेपर चल रहा होता है, तो वो उसका जो अब चूंकि 10 पेपर का लाइव Video प्रोवाइड करवा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ऐसे नहीं करवा नहीं सकते बट थोड़ा सा मुश्किल हो जा सकता है, और चूंकि स्ट्रेंथ भी कम रहता है उसमें, तो इसके लिए हमने क्या किया है कि उसका रिकॉर्डेड Video आपका अवेलेबल है। तो जो आपका ओपन इलेक्टिव है, जो फिफ्थ पेपर है, उसका आपके पास रिकॉर्डेड Video मिल जाएगा, बाकी जो पेपर है उसका आपका लाइव क्लास प्रोवाइड करवाया जाएगा। अब अगेन आपको पता है कि सर जो फैकल्टी है, फैकल्टी के बारे में तो कोई बोलने का जरूरत ही नहीं है, वो ऑलरेडी आप लोग जानते हैं कि सारे टीचर्स कैसे हैं। यहाँ पे मेनली बात आता है क्या कि सर अब हम लोग को लेट नहीं करना, लेट नहीं करना है मतलब कि अब आपको जेई की तैयारी पे भी फोकस करना है, क्योंकि लास्ट ईयर में आप पहुंच चुके हो, तो थोड़ा सा आपको कॉन्शियस होकर करके अपने पढ़ाई को अंजाम देना है। ठीक है, और बाकी का बात क्या किया जाए, बाकी जब आप लोग क्लास स्टार्ट होगा तो वहां पे हम लोग बात कर लेंगे। अभी बस इतना समझ लीजिए कि जो बैच स्टार्ट हो रहा है वो बैच स्टार्ट हो रहा है हमारा सिक्सटीन ऑफ जुलाई से, तो लेट नहीं करना है। ये नहीं सोचना है कि सर अभी तो एग्जाम ही खत्म हुआ है तुरंत आपने बैच स्टार्ट कर दिया, तो याद रखिएगा कि जल्दी जागिएगा तो ज्यादा पाइएगा। तो वही चीज है, जितना जल्दी आप स्टार्ट करोगे उतना आप औरों से आगे रहोगे। तो 16 तारीख से बैच स्टार्ट हो रहा है और उसके साथ साथ एक चीज और जो हम लोगों ने नया चीज ऐड किया है वो ऐड किया है कि अब आप ईएमआई पे पेमेंट कर सकते हो। अब जो आप है ईएमआई पे पेमेंट कर सकते हो। और दूसरा चीज क्या कि आप अपने क्लास को लैपटॉप पे भी देख सकते हो। उसके साथ साथ बाकी जो फीचर्स पहले से अवेलेबल था वो सारा फीचर्स पहले वाला ही है।
अब अगेन एक चीज और आ जाता है क्या कि सर अगर हमको बैच के टाइमिंग के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए या और भी कुछ इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपके पास यहाँ पे नंबर दिया गया है, इस नंबर पे आप कॉल करके जो भी इंफॉर्मेशन आप चाहिए उस इंफॉर्मेशन को आप ले सकते हो यहाँ से। नेक्स्ट बोला जाएगा क्या कि सर जो भी क्लासेस चल रहा है उसका फी वगैरह कितना रहेगा, तो जो भी स्टार्टिंग में लोग आएंगे उनका जो अभी हमने फी रखा है वो फी रखा है कितना, 1899। बाकी आपको और भी कुछ भी बात करना हो तो जो दिया गया नंबर है इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके और अपना जो भी आपका कंसर्न है वो उस कंसर्न को आप यहाँ पे रख सकते हो। नेक्स्ट क्या बोला जा रहा है कि जब अगर आप ऑनलाइन ऐप पे पेमेंट करना चाहते हो तो ये आपके पास एप्लीकेशन का जो स्कैनर है वो दिखाई दे रहा है, इसको आप गूगल लेंस से स्कैन करके डायरेक्ट एप्लीकेशन पे पहुंच सकते हो, वहां से आप कोर्स को परचेज कर सकते हो। और ये आपके पास पेमेंट करने का जो स्कैनर है, यहाँ पे आप पेमेंट करके अपने कोर्स को एक्सेस कर सकते हो। तो आज के क्लास में बस हमने यही जाना कि सर हम लोगों का जो बैच स्टार्ट हो रहा है वो सिक्सटीन से स्टार्ट हो रहा है, तो आपको लेट नहीं करना है, जल्दी आइए और जो आपका आखिरी साल है इस आखिरी साल को थोड़ा सा मेहनत कर करके और ज्यादा खूबसूरत बनाइए। तब तक के लिए जहां भी रहिए खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you, जय हिंद।